Current affairs के अंतर्गत इस अगले अंक में अगली खबर है आपकी। देखिए, अभी आपको पता है चाइना लगातार अपना विस्तार कर रहा है हर तरह को लेकर के। तो अभी चीन जो है अब मध्य एशिया में प्रवेश कर रहा है। मध्य एशिया खासकर जो पश्चिमी एशिया है, तो अभी चीन और सीरिया के बीच में रणनीतिक साझेदारी की घोषणा की है चीन और सीरिया ने। ये खबर आपकी चीन और सीरिया से जुड़ी हुई है। चीन और सीरिया ने सीरिया ने रणनीतिक साझेदारी दारी की घोषणा की है। ठीक है, रणनीतिक साझेदारी मतलब कि कभी भी कोई भी युद्धजनिक परिस्थिति होती है तो उसमें जो है एक दूसरे का सहयोग करना, कार्य करना। तो चीन का एक शहर है जिसका नाम है हांगझू, वहां पर एक बैठक हुई और वहां पर चीन के राष्ट्रपति शी जिनपिंग और सीरिया के राष्ट्रपति बशर अल असद, ठीक है, ये बशर अल असद हैं, शायद आप सभी लोग जानते हो। तो बशर अल असद और चीन के राष्ट्रपति के बीच में जो है एक समझौता ज्ञापन हुआ और इसी समझौता के तहत कि आने वाले समय पे सभी क्षेत्रों में व्यापक और दीर्घकालिक रणनीतिक सहयोग का किया जाएगा दोनों के बीच में। चीन जो है सीरिया में पुनर्निर्माण का कार्य करेगा, मतलब वहां पे फिर से रिस्ट्रक्चर बनाने का प्रयास करेगा। मतलब आप सोचिए चीन की पूरी प्लानिंग बन चुकी है एक और देश को तबाह करने की, कई सारे देशों को तबाह कर चुका है। तो फिर आप समझते हैं जब भी कभी ये कार्य होगा तो क्या होगा, ठीक है। ये मैत्रीपूर्ण संबंध नहीं होते हैं, ये पूरे के पूरे देश को अपने कब्जे में लेने के संबंध होते हैं हमेशा चीन के। तो इंफ्रास्ट्रक्चर के नाम पे बहुत सारा पैसा, बहुत सारा इन्वेस्टमेंट सब कुछ देता है। आप खुद देखो श्रीलंका और जो आपका आ, क्या नाम है इसका पा, पाकिस्तान एक रियल टाइम एग्जाम्पल है इसके लेकर के, बहुत लोन और ये सब कुछ देता है। तो अवसंरचना निर्माण का काम किया जाएगा और कोई भी रणनीतिक, कोई भी युद्धजनक परिस्थिति आती है उसमें भी चीन खड़ा रहेगा। तो चीन लगातार अपना जो है पहुंच बना रहा है यहाँ पे। तो ये सीरिया और चीन के बीच में एक रणनीतिक साझेदारी हुई है, ध्यान रखिएगा। क्लियर है, स्पष्ट है। और सीरिया के बारे में आप सभी जानते हैं, आईएसआईएस के द्वारा यहाँ पे जो है अमेरिका ने बहुत ज़्यादा यहाँ पे अपनी प्रेजेंस रखी आईएसआईएस को समाप्त करने के लिए, और लगभग ये पूरा का पूरा देश आपका खंडहर में तब्दील कर दिया। जैसे अभी हमास और गजा के बीच में भी आप लोगों ने सुना होगा, अभी तो कुछ समय के लिए जंग रोकी गई है और उसके पीछे है कि जो लोग बंधक बनाए गए थे उनको लेकर के कि भाई बंधकों को छोड़ दिया जाएगा। तो अभी कुछ समय के लिए सीज फायर हुआ है हमास और इसराइल के बीच में। तो सीरिया भी वहीं पर है, उसी क्षेत्र में है आपका। तो चीन जो है अपनी पैठ बना रहा है, रणनीतिक साझेदारी कर रहा है, ठीक है। आगे चलते हैं नेक्स्ट, अगली खबर है, ये आप देख पा रहे हैं, ये आपका है जो है yard seven seven, yard seven seven, सेवन सेवन और इसका दूसरा नाम है L S A M, L S A M nine. ये आपका क्या है? ये आपका जो है एक जो है आ, काफी बड़े स्तर का जो है ये जहाज बनाया गया है, जहाज कह सकते हैं या डकयार्ड बनाया गया है आपका। तो 22 सितंबर 2023 को ये एक आपका जो है आ, जो आंध्र प्रदेश है, आंध्र प्रदेश में आपका जो है ये एक मिसाइल को ध्यान में रखते हुए, ताकि इससे मिसाइल, गोला बारूद सारी चीजें इसमें रखी जा सकें, तो मिसाइल और गोला बारूद सभी को लेकर के ये गोदावरी आंध्र प्रदेश में जो है एक युद्धपोत बनाया गया है। ये एक आपका युद्धपोत है, जहाज है, युद्धपोत बनाया गया है, ठीक है। इसका नाम मैंने आपको क्या बताया, इसका नाम है yard seven seven, yard seven seven, ठीक है। L S A M, L S A M nine, ठीक है, इसका निर्माण किया गया है, ठीक है, ध्यान रखिएगा। तो ये अभी लॉन्च किया गया है आपका, और ये तीसरा है आपका, क्या है आपका, तीसरा है, ठीक है। गोदावरी में कहां बनाया गया, आंध्र प्रदेश में गोदावरी के पास एक जगह है जिसका नाम है गुट्टेना देवी। गुट्टेना देवी पूर्वी गोदावरी आंध्र प्रदेश में ये युद्धपोत को बनाया गया है, ठीक है, लॉन्च किया गया है आपका, ठीक। तो ये आपका एक तरीके से आत्मनिर्भर भारत के तहत एक पहल है, पूरा का पूरा मेक इन इंडिया के तहत बनाया गया है। और ओवरऑल इसका उद्देश्य यही है कि जो भारतीय सैनिक हैं उन सैनिकों तक जब कभी युद्धजनक परिस्थिति आ जाए तो उन तक जो है सामान पहुंचाना, गोला बारूद पहुंचाना, उनको परिवहन सुविधा प्रदान करना, ठीक है। तो भारतीय नौसेना की परिचालन प्रतिबद्धताओं को ये गति देने का काम करेगा, ठीक है। तो ये भारत का तीसरा मिसाइल सह गोला बारूद वार्ज है या यार्ड सेवन सेवन इसका नाम है। तो ये आपका नौसेना के लिए मिसाइल वगैरह सारी चीजें इसी में ही ट्रांसपोर्ट की जाएंगी, ये आपका बनाया गया, ठीक है। तो ये ध्यान रखिएगा। नेक्स्ट आगे चलते हैं, आई टू you to के बारे में आप सभी जानते हैं, एक समूह आपका बनाया गया था I two U two, I two U two, India, Israel, UAE और यूएसए, ये चार जो है देशों का एक संगठन बनाया गया था। तो अभी हाल ही में इनके द्वारा एक साथ में एक ज्वाइंट वेंचर चालू किया गया, इन चारों देशों के द्वारा संयुक्त अंतरिक्ष उद्यम का जो है प्रारंभ किया गया। संयुक्त अंतरिक्ष उद्यम, इन चारों देशों ने क्या चालू किया है, संयुक्त अंतरिक्ष उद्यम, संयुक्त अंतरिक्ष उद्यम इन्होंने स्टार्ट किया है, ठीक है। 22 सितंबर 2023 को आई टू you to समूह द्वारा संयुक्त अंतरिक्ष उद्यम का अनावरण किया गया है, ठीक है। तो आई टू you to में आपको पता है चार देश हैं टोटल के टोटल। अब यहां पे इस उद्देश्य, इसका उद्देश्य क्या है, इसका उद्देश्य है कि जो है व्यापक स्तर पे अंतरिक्ष अनुसंधान करना, अंतरिक्ष आधारित उपकरणों का निर्माण करना, ठीक है। तो जो भी जो इन चारों देशों के संस्थान हैं जो कि अंतरिक्ष को लेकर के काम करें, जैसे हमारे यहाँ पे इसरो है, तो उन सभी को मिलकर के आपस में अंतरिक्ष आधारित उपकरणों का निर्माण करना, ठीक है। तो इस परियोजना के साथ मतलब एक बड़े स्तर पे जो है अंतरिक्ष अवलोकन के लिए डेटा बनाना, उनकी क्षमताओं का उपयोग करना, तो एक ज्वाइंट अंतरिक्ष उद्यम इन्होंने चालू किया है। इसका प्रयोग जो है पर्यावरण को समाधान में होगा, जलवायु परिवर्तन के लिए समाधान पे होगा और मानवता के लाभ के लिए अंतरिक्ष का प्रयोग किया जाएगा। तो अंतरिक्ष डेटा को भी एक साथ इकट्ठा करने का प्रयास इनके द्वारा किया जाएगा। तो संयुक्त अंतरिक्ष उद्यम चालू किया गया है इजराइल, इंडिया, यूएई और यूएसए के द्वारा, आई टू you to के द्वारा ये प्रारंभ किया गया, इसको ध्यान रखिएगा, ठीक है। ये साइन किया इन्होंने सभी देशों ने। नेक्स्ट आगे चलते हैं, ये आप सभी जानते हैं एक माइन है और आप लोगों ने एक मूवी देखी होगी एंटी टैंक माइन, उसमें उसमें दिखाया गया बॉर्डर मूवी पे सुनील शेट्टी माइन लेकर के जाता है, टैंक में डाल देता है। तो अभी डीआरडीओ ने एक जो है एंटी टैंक माइन जो है आपका डेवलप किया है, जिसका नाम है विभव। क्या नाम है? विभव। सब ये युद्ध में काम आते हैं आपके, ठीक है, दुश्मन के टैंक्स को खत्म करने के लिए। तो सितंबर 2023 में विभव नाम का एंटी टैंक माइंस भारतीय सेना में शामिल किया गया है, ठीक है। इसका वैसे नाम 600 एंटी टैंक माइन है, 600 एंटी टैंक है इसका, ठीक है। इसका नाम है विभव। तो अभी ये भारतीय सेना में इसको सम्मिलित कर लिया गया है, ठीक है। काम यही है, जो टैंक होते हैं आपके बख्तरबंद जो वाहन होते हैं उनको खत्म करने का प्रयास ये को पूरा का पूरा काम करेगा। तो ये स्वदेशी तरीके से निर्मित है, भारत के द्वारा डेवलप किया गया है, अत्याधुनिक आपका जो है हथियार है आपका ये, और इसको जो है लगभग ये हथियार जो है 10 वर्ष तक इसका भंडारण किया जा सकता है। और ये आपका एक बार जो है इसको स्टार्ट मतलब इसको ऑन कर दिया गया तो लगभग 120 दिनों तक ये सक्रिय रहता है। तो विभव का प्रयोग किया गया, एंटी टैंक माइन को डेवलप किया गया है। नेक्स्ट आगे चलते हैं, भारत का फिफ्टी फोर्थ चौवनवा जो है आपका बाघ अभ्यारण्य अभी बनाया गया है, बाघ अभ्यारण्य। प्रोजेक्ट टाइगर आपको पता है, ठीक है, प्रोजेक्ट टाइगर चलाया गया है, ठीक है। और प्रोजेक्ट टाइगर के तहत एक अभ्यारण्य है आपका जो कि मध्य प्रदेश का है, वीरांगना दुर्गावती बाघ अभ्यारण्य। वीरांगना दुर्गावती बाघ अभ्यारण्य, वीरांगना दुर्गावती बाघ अभ्यारण्य, ठीक है, वीरांगना दुर्गावती बाघ अभ्यारण्य ये आपका सितंबर 2023 में मध्य प्रदेश में जो है ये प्रारंभ किया गया है। ये मध्य प्रदेश का सातवां बाघ अभ्यारण्य बनाया गया, भारत का चौवनवा बाघ अभ्यारण्य बन गया है। कौन सा चौवनवा आपका बनाया गया, ध्यान रखिएगा। क्लियर है, स्पष्ट है। तो ये आपका सागर, दमोह और नरसिंहपुर जिला है, वहां पर अवस्थित है आपका। तो केंद्रीय पर्यावरण, वन और जलवायु परिवर्तन मंत्रालय के द्वारा जंगली जानवरों के संरक्षण के लिए इसको जो है आपका सुनिश्चित करने के उद्देश्य से इसको पूरा किया गया। एक टाइगर रिजर्व है ये आपका, तो ये ध्यान रखिएगा। बाघ राज्य का दर्जा भी मध्य प्रदेश को दिया जा चुका है 2022 में। 2022 में बाघ राज्य, क्योंकि सर्वाधिक बाघ आपके मध्य प्रदेश में ही पाए जाते हैं। टोटल देखा जाए तो मध्य प्रदेश में बाघों की संख्या कितनी हो गई है, सात सौ पचासी बाघ हो गए हैं, सेवन एट फाइव, बहुत बड़ी मात्रा में बाघ। और ये केवल अब बाघ राज्य नहीं है, अब ये चीता राज्य भी बन चुका है आपका, ठीक है, चीता राज्य भी बनाया जा चुका है, ठीक है। अभी जुलाई 2023 में राष्ट्रीय बाघ संरक्षण प्राधिकरण और भारतीय वन्यजीव संस्थान के द्वारा जो है मध्य प्रदेश में टोटल बाघों की संख्या सात सौ पचासी बताई गई और सर्वाधिक बताई गई, सबसे ज्यादा है। दूसरे नंबर पे कर्नाटक आता है, तीसरे नंबर पे उत्तराखंड आता है। दूसरे नंबर पे कर्नाटक, पहले नंबर पे एमपी है, दूसरे नंबर पे कर्नाटक है और तीसरे नंबर पे उत्तराखंड है। ये आपकी बाघों की एक लिस्ट है, बाघों की संख्या है। यदि हम बात करें कि सर्वाधिक बाघ मध्य प्रदेश में टोटल कितने, मैंने आपको बताया सात सौ पचासी। कर्नाटक में बाघों की संख्या कितनी है, पांच सौ तिरसठ, फाइव सिक्स थ्री। और उत्तराखंड की बात करें तो उत्तराखंड में बाघों की संख्या जो है वो है टोटल 560 के आसपास, ठीक है। तो ये टॉप थ्री स्टेट है बाघों को लेकर के। और बाघ सेंसस में पहले से आपको मैं बता चुका हूं, इसको लेकर current affairs की क्लास में हमारे डिस्कशन हो चुका है। तो अभी चौवनवा प्रोजेक्ट टाइगर के अंतर्गत बाघ अभ्यारण्य बनाया गया आपका, वीरांगना दुर्गावती बाघ अभ्यारण्य सागर जिले में आपका अवस्थित है, सागर, दमोह और नरसिंहपुर जिला वहां पर अवस्थित है मध्य प्रदेश में। दूसरा है विभव एंटी टैंक आपका बनाया गया है। तीसरा आपका एक हथियार है, ये एंटी टैंक हथियार है। आई टू you to के द्वारा अंतरिक्ष उद्यम चालू किया गया संयुक्त रूप से। इसके बाद आपका एक युद्धपोत है जिसका नाम है yard seven seven L S A M, ठीक है। ये आपका गोला बारूद इससे ट्रांसपोर्ट किया जाएगा। और इसके बाद जो है आपका नेक्स्ट है, ये सीरिया और चीन के बीच में एक रणनीतिक साझेदारी की घोषणा की गई है, जहां पे चीन जो है सीरिया में इंफ्रास्ट्रक्चर बनाएगा और बहुत सारी चीजों को डेवलप करेगा, ठीक है। तो ये भी आपको ध्यान रखना है। तो आज के current affairs के सेशन में आ, कुल इतनी जानकारी है। आप लोग इसको रिवाइज करिए, याद करिए, पढ़िए, ठीक है। आप सभी की जिम्मेदारी है कि आप लोग ज़्यादा से ज़्यादा जो भी आपको बताता जा रहा हूँ उसको पढ़ते जाइए, याद करते जाइए। ये पांच पांच current affairs आप समझिए कि आपके लिए रामबाण है, ठीक है।
आप यदि इनको करते जाएंगे तो आपको current affairs से लेकर कोई दिक्कत नहीं होगी। और देखिए, मैंने इन इन्हीं सेशंस को जो है इंटायर वीडियो के तौर पे भी आप लोगों को उपलब्ध कराया है। तो azad ias academy के यूट्यूब चैनल पर ये सारे के सारे आपको मिल जाते हैं। तो आप लोग एक बार इंटायर वीडियो के माध्यम से पूरे सेशन को एक साथ भी देख सकते हैं। current affairs इंटायर वीडियो भी मैं आपको टाइम टाइम पे दे रहा हूँ, ठीक है। चलिए, तो आप लोग पढ़ते रहिए, कोई दिक्कत नहीं है। मैं आप सभी के साथ हूँ, हमेशा आपके साथ रहूँगा। शुक्रिया, धन्यवाद।